मेरा नाम pranjal है और आज हम लोग बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो कि है windings in DC machines. ठीक है, पुरानी स्लाइड्स में मैंने आपको बताया था कि इंपॉर्टेंस क्या है इलेक्ट्रोमैग्नेट की और हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट क्यों यूज़ करते हैं, क्यों प्रेफर करते हैं as compare to the permanent magnet के मुकाबले। ये मैं पुरानी स्लाइड्स में, पुराने प्रेजेंटेशन लेक्चर्स में बता चुका हूँ। तो आज हम लोग बात करेंगे कि dc machines के अंदर जो windings होती हैं उनका क्या रोल होता है। सो, कोई भी अगर मशीन है, चाहे वो डीसी है चाहे वो एसी है, सभी के अंदर windings यूज़ होती हैं। windings बेसिकली जो मेन इनका पर्पस होता था, ये मैंने बताया था कि इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने का काम होता है। देखो एक्चुअल में कोई भी मोटर हो, कोई भी मशीन हो, ठीक है, उसके अंदर हम लोग की कोशिश क्या रहती है, कोई भी मशीन हो, चाहे वो डीसी हो चाहे वो एसी हो, सब में जो मेन पर्पस होता है windings का, वो हम लोग करना क्या चाहते हैं, अल्टीमेटली एक मैग्नेट होती है ये नॉर्थ साउथ, और एक मैग्नेट हम लोग बाहर रखते हैं नॉर्थ साउथ, और इस मैग्नेट को जब हम रोटेट कराते हैं तो इसके इंटरेक्शन के साथ ये मैग्नेट को हम लोग ये जो अंदर की मैग्नेट होती है रोटेट करती है। तो एक्चुअल में क्या हो रहा है कि हम लोग हर बार दो मैग्नेटिक फील्ड की मुझे ज़रूरत पड़ेगी, कोई भी मोटर हो, चाहे वो डीसी हो चाहे वो एसी हो चाहे सिंक्रोनस हो, कोई भी मोटर हो, दुनिया की कोई भी मोटर, उसको घुमाने के लिए मुझे दो मैग्नेटिक फील्ड की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक, तो दो मैग्नेट, टू मैग्नेटिक फील्ड्स हमेशा हमें ज़रूरत, दो मैग्नेटिक फील्ड की मुझे हमेशा ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, अब ये दो मैग्नेटिक फील्ड जो है ये एक सिंगल सप्लाई से भी बन सकती हैं, ठीक है, एक सप्लाई से ही ये दो मैग्नेटिक फील्ड निकल सकती हैं, या फिर दो अलग-अलग सप्लाई में इन मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करने के लिए दूं। ठीक है, इसके ऊपर मैं एक बहुत जल्द एक वीडियो बनाने वाला हूं, जो कि जिसका टाइटल होगा कि singly excited doubly excited machines, उसको देखना ना भूलें, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। उसमें मैं इस चीज़ के बारे में बहुत डिटेल में डिस्कस करूंगा, ठीक, कि डबली एक्साइटेड या ये जो यहाँ ये जो मैंने बात कह रहा हूँ ना कि सिंगल सप्लाई से दो मैग्नेटिक फील्ड बनाना, डबल सप्लाई से दो मैग्नेटिक फील्ड बनाना, ये सारी की सारी सिंगली एक्साइटेड और डबली एक्साइटेड मशीन्स का जो मैं लेक्चर लूँगा उसके अंदर डिस्कस करूँगा। तो अगेन टॉपिक पे आते हैं, तो हमें हर बार करना क्या है, कोई भी मशीन अगर आपको चलानी है तो आपको दो मैग्नेटिक फील्ड की ज़रूरत है। एक ऐसी मैग्नेटिक फील्ड जो क्या होगी, वीक होगी या फॉलोअर होगी, और एक ऐसी मैग्नेटिक फील्ड जो स्ट्रांग होगी या फिर कह सकते हैं इसको ये मास्टर होगी। ठीक है, मास्टर, और एक ये मान लेते हैं इसको स्लेव कह देते हैं, मास्टर स्लेव। हर बार ये कॉम्बिनेशन सारी की दुनिया की जितनी भी मशीन्स हैं उन सब में यही कॉम्बिनेशन चलता है। एक डोमिनेटिंग मैग्नेट होती है, जब ये इसको हम लोग चेंज करते हैं या रोटेट करवाते हैं तो ये जो वीक मैग्नेट होती है जस्ट उसको फॉलो या फिर रोटेट करने के एग्जाम रोटेट करने की वजह से घूमने लगती है। तो ये जो दोनों मशीन्स, ये जो दोनों मैग्नेटिक फील्ड हैं, इनको बनाने के लिए ये दोनों की दोनों मैक्सिमम केसेस में दुनिया की ज़्यादातर मशीन्स में इन्हें इलेक्ट्रोमैग्नेट लिए जाते हैं। क्यों इलेक्ट्रोमैग्नेट ली जाती हैं, इसके लिए आप मेरा लेक्चर देख सकते हैं, लिंक ऊपर दिया हुआ है। ठीक, तो इलेक्ट्रोमैग्नेट लिए जाते हैं। ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेट लिए जाता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट को बनाने के लिए मुझे वाइंडिंग की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक, तो इसीलिए इस तरीके की जो वाइंडिंग होती हैं उनको हम लोग कहते हैं मशीन्स वाइंडिंग और winding in machines. ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो टॉपिक है वो लिमिटेड है, dc machine की मैं बात करूंगा केवल। ये जो पूरी सीरीज चल रही है अभी मैं dc machine की बात करूंगा। जब मैं एसी मशीन की बात करूंगा तो उसमें windings कुछ अलग तरीके की होंगी, वहाँ डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी ये जो लेक्चर है ये पूरा का पूरा dc machine पे लिमिटेड है।
ओके, तो अगर वाइंडिंग की बात की जाए, वाइंडिंग मैंने आपको बता दिया कि पर्पस क्या होता है वाइंडिंग का। अगर वाइंडिंग के टाइप को बांटा जाए कि कितने टाइप की होती है, तो बेसिकली windings जो होती हैं, ठीक है, उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, ठीक। एक होती है field winding, F I E L D, field winding, और एक होती है armature winding, ठीक है, armature winding. ओके, तो ये दो कैटेगरी हमने इनकी बनाई, जिसमें मैंने एक हो गई फील्ड वाइंडिंग और एक हो गई हमारी armature winding. तो बेसिकली फील्ड वाइंडिंग के बारे में अगर बात करी जाए, फील्ड वाइंडिंग क्या हो गई कि जो ऐसी वाइंडिंग जिससे हम लोग मेन फ्लक्स जनरेट करते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है मेन फ्लक्स, यानी कि ऐसी कोई भी वाइंडिंग जिससे हम लोग क्या करेंगे, मेन फ्लक्स जनरेट करेंगे या यूजफुल फ्लक्स, इसको मैं यूजफुल फ्लक्स भी कहता हूँ, यूजफुल, ठीक, यूजफुल फ्लक्स, ठीक है, यानी कि मेन फ्लक्स या फिर यूजफुल फ्लक्स जिस वाइंडिंग से जनरेट करूंगा वो फील्ड वाइंडिंग हो जाएगी। armature winding जो होती है ये वो वाइंडिंग होती है जिसको हम लोग, जिसके हम लोग इस्तेमाल करते हैं एक्सचेंज करने के लिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है, एक्सचेंज करने के लिए पावर को, किसके बीच में, load और सोर्स के बीच में, ठीक। load और सोर्स के बीच में जब मैं पावर को एक्सचेंज करने की बात करूंगा, ठीक है, यानी कि जब भी सोर्स से पावर load की तरफ जाएगी या load से सोर्स, बहुत कम ऐसा होता है, लेकिन जब ब्रेकिंग लगाई जाती है तब इसका रिवर्स माना जाता है। खैर, तो सोर्स से load की तरफ जब पावर जाएगी, यानी कि electrical पावर जब load और सोर्स के बीच में एक्सचेंज होगी, तो वो जो जिस वाइंडिंग के इस्तेमाल से होगी उसे हम कहेंगे armature winding, ठीक। और जिस वाइंडिंग से हम लोग मेन फील्ड बनाएंगे, यानी कि जो मैंने बताया था तुम्हें मास्टर जैसे बनाएंगे, मास्टर फील्ड, मास्टर फील्ड, ठीक, वो जो मास्टर फील्ड होगी, ठीक, वो होगी फील्ड वाइंडिंग से, ठीक है। जो फील्ड वाइंडिंग है वो मास्टर फील्ड बनाने का इस्तेमाल करती है। armature winding जो होती है वो पावर एक्सचेंज का। अच्छा, एक बात याद रखना हमेशा, armature winding वो वाइंडिंग होती है जैसे आप मार्केट से अगर कोई मशीन मोटर खरीद के लाए हो, ठीक है, और वो जो मोटर है उसमें आपने देखा होगा कोई भी दुनिया की मोटर खरीद के लाओ या कोई भी जनरेटर खरीद के लाओ, उसके आउटपुट में दो टर्मिनल दिए होते हैं, ठीक है। अगर हम लोग अर्थिंग वायर को इग्नोर कर दे रहे हैं, अगर अर्थिंग वायर मैंने नहीं लिया है, तो दो जो टर्मिनल दिए होते हैं, ये जो टर्मिनल्स होते हैं ये दोनों के दोनों, ये बेसिकली armature winding के टर्मिनल्स होते हैं। याद रखना, armature जो आप किसी भी मोटर को मार्केट से खरीदते हो या किसी भी जनरेटर को लाते हो, तो उसके जो दो टर्मिनल जिनको आप घर में कनेक्ट करते हो, प्लग से लगाते हो, वो दोनों के दोनों टर्मिनल जो होते हैं वो बेसिकली armature winding के ही टर्मिनल्स होते हैं, ठीक। I hope ये दोनों समझ में आ गया क्या डिफरेंस होता है। जबकि फील्ड वाइंडिंग जो होती है उसके टर्मिनल्स हो सकता है इससे कनेक्ट हो और हो सकता है ना भी कनेक्ट हो, इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे जब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा फील्ड वाइंडिंग के कनेक्शंस, ठीक। नेक्स्ट, ओके, तो अगर armature winding की बात की जाए तो डीसी मशीन्स में जो armature winding है वो उसको मैंने दो कैटेगरी में बेसिकली तोड़ा गया, ठीक है। तो DC machine in DC machine, in DC machines, ठीक है, armature winding जो थी, armature, armature winding, उसको हमने क्या करा, दो कैटेगरी में तोड़ा, एक थी lap, ठीक है, और एक बनाई गई wave, ठीक है, wave, ठीक। ये lap और wave इनके ऊपर सेपरेट लेक्चर्स भी बनाऊंगा मैं, उसमें हम लोग इस कैसे वाइंडिंग की जाती है dc machine में और किस तरीके की ये lap होती है, कितना इसमें फॉरवर्ड टर्न, नेगेटिव टर्न, ये सारी चीज़ें, कितने कंडक्टर लगेंगे और कंडक्टर कैसे प्लेस होंगे, ये हम लोग बाद में देखेंगे। अभी इंपॉर्टेंट चीज़ जानना ये lap वाइंडिंग के बारे में। lap कुछ इस तरीके की दिखती है, ये, ये जो वाइंडिंग होती है इस तरीके से अगर मैं वाइंडिंग कर रहा हूँ कि थोड़ा आगे जा रहा हूँ, फिर पीछे आ रहा हूँ, फिर आगे जा रहा हूँ, फिर पीछे आ रहा हूँ, तो वो lap वाइंडिंग हो जाती है। wave क्या होता है, wave आप लोग जानते हैं, अगर मैं ऐसे कर रहा हूँ ये, ठीक, ये जो वाइंडिंग हो रही है ये wave वाइंडिंग है, देख सकते हो आप लोग कि ये wave की तरह वाइंडिंग हो रही है, ठीक है। तो ये जो होती हैं ये बेसिकली दो तरीके की वाइंडिंग होती हैं, lap और wave वाइंडिंग, जिसको हम लोग बेसिकली कैटेगराइज करा गया है, ठीक। ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अच्छा, इसमें से कौन सी वाइंडिंग कहाँ यूज़ होगी और lap जो होती है ये मैं कब यूज़ करूँगा lap वाइंडिंग, और कब wave यूज़ करूँगा किन मशीन्स में, और कितने कंडक्टर इसमें यूज़ होंगे, पैरेलल पाथ, ये सब चीज़ें मैं डिटेल में डिस्कस करूँगा। अभी यहाँ पे मैं जनरली आपको एक, एक आइडिया दे रहा हूँ कि वाइंडिंग मशीन्स में कौन सी टाइप की होती हैं और किन वाइंडिंग के साथ आप लोग डील करते हो, ठीक है। I hope ये चीज़ क्लियर हो गई होगी, ठीक। तो आगे चलते हैं। यहाँ पे ये पूरा जो वीडियो था इसमें जस्ट एक बेसिक आइडिया मैंने आप लोगों को दिया lap और wave के बारे में, ठीक। अगर मैं बात करता हूँ मशीन्स की, यानी कि, अ, मोटर dc machine की, तो उसमें ये कहाँ कैसे लगी होती हैं इसको ज़रा देख लेते हैं। कि अगर मान लेते हैं dc machine है इस तरीके से, ये मैं एक स्ट्रक्चर बना रहा हूँ और ये एक रोटर है, ठीक है, ये स्टेटर है dc machine का, ये कुछ इस तरीके का जाता है सर्कुलर में, ठीक है। और इस पे अगर मैं वाइंडिंग करता हूँ तो दो वाइंडिंग की गई होती हैं, एक वाइंडिंग यहाँ पे की गई होती है ऐसे करके इन पोल्स पे, ठीक है, इन, इन चीज़ों पे, ओके, ठीक। तो एक टर्मिनल ये निकल के आए, एक दूसरी वाइंडिंग जो होती है वो इस तरीके से की गई होती है रोटर के ऊपर, ठीक। तो एक दो टर्मिनल जो होते हैं वो ये निकल के आए। तो ये जो दो टर्मिनल निकल के आए हैं ये होंगे armature, ये होंगे armature winding, armature winding के डीसी मशीन्स में, ठीक। और ये जो होंगे, ये जो हमने जिससे पोल बना रहे हैं, यहाँ पे क्या होगा एक्चुअल में, जब इसमें करंट आप फ्लो कराओगे इस तरीके से, ठीक है, ये करंट फ्लो करेगा तो क्या होगा, यहाँ पे साउथ पोल बन जाएगा। राइट हैंड रूल से आप फ्लेमिंग्स के नि-, अ, मैक्सवेल के राइट हैंड रूल से निकाल सकते हो। डायरेक्शन ऑफ करंट जो है वो इस तरीके से है, ठीक। तो यहाँ पे राइट हैंड रूल यानी कि अ, मैक्सवेल का राइट हैंड रूल लगाओगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, साउथ आ जाएगा। और यहाँ पे ये जब जाएंगी इस तरीके से, ठीक, तो ये वायर इस तरीके से गया हुआ, तो यहाँ क्या आ जाएगा, नॉर्थ आ जाएगा, यहाँ से फ्लक्स बाहर निकल रहा होगा। अगर मैं फ्लक्स की बात करूँ तो फ्लक्स जो होगा वो यहाँ से बाहर निकल रहा होगा और यहाँ से एंटर हो रहा होगा, ठीक है। तो ये जो फ्लक्स बनाया है मैंने, ये ही मेन फ्लक्स होगा, मैंने तुम्हें बताया था ये क्या होगा, मेन फ्लक्स होगा, ठीक, ये मेन फ्लक्स होगा और ये जो होगा ठीक इस तरीके से। तो ये जो वाइंडिंग जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नॉर्थ साउथ बनाने के लिए यूज हो रही है, यानी कि मेन फ्लक्स, यानी कि तो इसको क्या कहेंगे हम लोग, फील्ड वाइंडिंग, इसको क्या कहेंगे, फील्ड वाइंडिंग, ठीक है। इसको याद रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो अगर dc machine आगे मैं जब डिस्कस करूंगा तो उसमें जनरली जो मैं स्टेटर पे जो वाइंडिंग करूंगा इस तरीके से, जिससे हम मेन मैग्नेट बनाएंगे यानी कि नॉर्थ साउथ, उसको मैं फील्ड वाइंडिंग कहूँगा। और जो रोटर पे वाइंडिंग मैंने लपेटी हुई है इस तरीके से, उसको मैं कहूँगा armature winding, ठीक। अच्छा, एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट आती है कि क्या फील्ड वाइंडिंग हमेशा स्टेटर और armature winding हमेशा रोटर पे की जाएगी, या अगर मैं इसको रिवर्स कर दूंगा तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, तो इसको मैं आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करूंगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके लिए आपको ये सीरीज़ पूरी देखनी होगी, ठीक। मैं कोशिश करूंगा कि आपको dc machines कुछ भी रटने की ज़रूरत ना पड़े, हर चीज़ आप सीख सको, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई होगी यहाँ पे। तो armature winding एकदम क्लियर हो गई होगी, जो हम लोग इस तरीके से वाइंडिंग करेंगे। ये जो दो टर्मिनल्स होते हैं ये armature winding के, और जो मेन मैग्नेट यानी कि नॉर्थ साउथ बनाने के लिए यूज़ करूँगा वो फील्ड वाइंडिंग। अच्छा, जो मैंने आपको अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि अगर मान लेते हैं आप मोटर मार्केट से खरीद के लाते हो और उसके जो दो टर्मिनल्स हैं वो बाहर निकले हुए हैं, तो ये जो दो टर्मिनल हैं वो बेसिकली यही वो दो टर्मिनल्स होते हैं, ठीक। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। तो अगर कंक्लूड करूं मैं इस वीडियो को, कंप्लीट वीडियो को, तो हमने क्या-क्या सीखा कंक्लूजन में। सबसे पहली चीज़ मैंने सीखी कि windings are required to energize electromagnetic. तो वाइंडिंग का क्या पर्पस था ये मैंने क्लियर कर दिया आपको। वाइंडिंग बेसिकली क्या करने के लिए होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए होता है, ठीक है। दूसरी बात, field windings are the one that is use for generating useful flux, ठीक है। तो मैंने अभी जैसे बताया कि नॉर्थ साउथ जो मेन फ्लक्स बनाना है जिसके अंदर हमारा रोटर रोटेट करेगा, तो ये जो नॉर्थ साउथ बनाने के लिए जो वाइंडिंग मैंने यूज़ करूंगा उसको क्या कहेंगे हम लोग, फील्ड वाइंडिंग, उसको हम लोग कहेंगे फील्ड वाइंडिंग, ठीक। ये चीज़ क्लियर हो गई। नेक्स्ट जो और दूसरा क्या चीज़ सीखी मैंने इस पूरे लेक्चर में, तो armature windings are use to exchange power in between load and source. अच्छा, एक चीज़ और बता दूं मैं, लोड एंड सोर्स के बीच में ये भी मैं बता चुका हूँ। लोड क्या होता है? लोड बेसिकली ऐसी कोई भी चीज़ जो पावर कंज्यूम करे। अगर मैं electrical इंजीनियर हूँ, electrical इंजीनियर, ठीक है, तो electrical वालों के लिए लोड जो होता है वो होता है हमारे लिए, अगर हम जनरेटिंग साइड पे बात कर रहे हैं, जनरेटिंग साइड, ठीक, तो हमारे लोड होता है करंट या फिर पावर, यानी कोई भी चीज़ जो मेरे से करंट या पावर की डिमांड करेगी मैं उसको लोड की नज़र से देखूंगा, मेरे लिए वो चीज़ क्या हो जाएगी, लोड हो जाएगी, ठीक है। अगर मैं बात करूं mechanical इंजीनियर या मैकेनिक्स की साइड से, तो उनके लिए लोड क्या होता है, उनके लिए लोड होता है वेट या फिर मास, ठीक है, वेट और मास, यानी कि ऐसी कोई भी चीज़ जो जिसको अर्थ अपनी तरफ खींचेगी, अर्थ की ग्रेविटी उसको अपनी तरफ खींचेगी, वो मैकेनिकल वालों के लिए लोड हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। तो अच्छा, इसी से अगर मैं एक एग्जाम्पल, एक चीज़ और समझाऊँ आपको कि लोड और हमारे लिए कैसे वेरी करता है, तो अगर जनरेटर की बात करूँगा, जनरेटर की, ठीक है, जनरेटर, तो जनरेटर के लिए जो लोड है वो क्या होगा, जनरेटर के लिए आपका जो लोड होगा वो होगा electrical पावर, यानी कि जो कोई ऐसी चीज़ जो कि करंट या फिर पावर कंज्यूम करेगी, ठीक है। तो ये हो गया जनरेटर के लिए लोड। अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ अभी मैं, और अगर मैं बात करता हूँ मोटर के लिए, ठीक है, तो मोटर के लिए जो लोड होगा वो क्या होगा, mechanical पावर, यानी कि जैसे कि अगर शाफ्ट, ठीक है, शाफ्ट हो गई, शाफ्ट के ऊपर लोड हो गया, या फिर वेट हो गया, कोई वेट उठा रही है, या फिर जैसे ये मोटर मैंने लिफ्ट में यूज़ की है तो वेट, ठीक है, लिफ्ट में जो भी लोग चढ़े हुए हैं उनका वेट। तो अगर मोटर की बात की जाए तो मोटर के लिए लोड जो होगा, मोटर के लिए, ठीक है, इसको मैं एक आ, अलग स्लाइड में बता देता हूँ। ओके, तो अगर मैं यहाँ पे अगेन ये चीज़ आपको समझाऊँ कि किस तरीके से ये जो याद रखने वाली चीज़ है कि अगर मोटर की बात कर रहा हूँ, मोटर, ठीक, तो मोटर के लिए जो लोड है वो क्या है, मैकेनिकल वेट, मैकेनिकल वेट या फिर मास, ठीक है, ऐसी चीज़ जिसको कोई भी क्या हो, जिसको ग्रेविटी खींचे। और अगर जनरेटर के लिए बात करूं, जनरेटर के लिए, तो उसके लिए लोड क्या है, करंट या फिर पावर, पावर, ठीक है। तो पावर यानी कि V into I into cos phi, active power की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, एक्टिव रिएक्टिव जो भी है, सारी पावर जो है वो बेसिकली पावर यानी कि जिसमें भी करंट की ज़रूरत पड़े। अगर करंट जीरो है तो जनरेटर के ऊपर कोई लोड नहीं लगा हुआ है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये जो चीज़ है पावर की बात हो रही है, ये आपका लोड हो जाएगा एक जनरेटर के लिए। तो अगर तुमसे कहा जाए कि मोटर जो है, मोटर, ठीक, तो उस पर अगर आपने मोटर पे से अगर आपने वजन हटा दिया, ठीक है, जो उस पर लोड ले जाने, पानी अगर मान लेते हैं वो, या एक लिफ्ट है जिसमें चार लोगों को ले जा रही थी, ठीक, चार लोगों को अगर एक लिफ्ट कैरी कर रही है, उनमें से एक आदमी उतर गया, तो अब लिफ्ट जो है कितने लोग कैरी कर रही है, तीन, तो यानी कि मोटर का लोड क्या हुआ, मोटर का लोड जो था वो डिक्रीज हो गया, ठीक है। अगर बात करी जाए जनरेटर के लिए, तो जनरेटर के लिए कब होगा, जनरेटर के लिए अगर मान लेते हैं पहले जो था उसमें दस बल्ब, टेन बल्ब्स जो थे वो सीरीज़ में लगा के हम लोग जला रहे थे। अब क्या करा है, टेन बल्ब हम लोग जला रहे थे, अब मैंने क्या करा उसमें से सीरीज़ नहीं सॉरी पैरेलल में जला रहे थे टेन बल्ब, और मैंने क्या करा एक बल्ब को हटा दिया है, तो अब नाइन बल्ब रह गए, ठीक है। जो नाइन बल्ब रह गए हैं तो ये मैं ये क्या कहूँगा, इससे क्या होगा, जनरेटर का लोड क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो एक्चुअल आपको समझ में आ गया होगा लोड हमारे लिए क्या होता है, मोटर मोटर के लिए लोड क्या होता है और जनरेटर के लिए लोड क्या होता है, ठीक, ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो अगेन इस स्लाइड पे आते हैं, यहाँ पे जो हमने छोड़ा था कि ओके, हमने क्या देखा था यहाँ पे, armature winding are use to exchange, हाँ load और सोर्स के बीच में जो पावर एक्सचेंज होगी वो armature winding के थ्रू होगी। Next, armature winding are divided into two parts, lap और wave, ये मैंने बता दिया। lap कुछ इस तरीके से और wave जो होगी वो इस तरीके से समाप्त होगा, ठीक। अब इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है कि how this winding categorize in DC machines, ठीक है, how these windings categorize the DC machine. इसका क्या मतलब हुआ कि कैसे इन winding से, मैंने देखा कि windings कौन कौन सी, एक फील्ड वाइंडिंग थी और एक armature winding थी, एक armature winding थी। कैसे ये दोनों वाइंडिंग ने मिलके dc machine का परिवार जो था उसको कैटेगराइज करा, dc machine को कैटेगराइज करा, अलग-अलग पार्ट्स में तोड़ा। इसको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये आपको समझ में आया होगा और ये सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चल रही है, इसको आप लोग देखते रहिए। अपना वैल्यूएबल टाइम देने के लिए धन्यवाद। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।